नमस्कार, चलिए आज हम लोग हल कर लेते हैं। 2022 में ये पेपर हुआ है सामाजिक विज्ञान का, ठीक है। यहाँ से ढेर सारे प्रश्न जो हैं आपकी फंसने की संभावना है। तो सात के सात सेट यानी बी एक्स वाई जेड जितने भी सेट हैं सब मैं करा दूंगा। ये है आपका 825 बी एक्स, ठीक है। धीरे धीरे सारे सेट हम करा देंगे, ठीक है। प्रश्नों की संख्या आपकी 18 है। फ़िलहाल अब जो है आपके जो 2023 में वो आने हैं आपके 20 एमसीक्यू, ठीक है, 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। लेकिन अभी जो है आपका ये जो 2022 में हुआ है इसमें 20 ऑब्जेक्टिव नहीं है, लेकिन 10-12 ऑब्जेक्टिव ज़रूर हैं। तो यहाँ से आपको ढेर सारे फ़ायदे होने वाले हैं, क्योंकि आप ये जान जाएंगे कि क्वेश्चन आते कैसे हैं, इम्पोर्टेंट कौन से होते हैं, क्यों कौन कौन से आने की संभावना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या एक क्या है? थोड़े से इंस्ट्रक्शंस हैं, इनको भी आप पढ़ लीजिए। प्रारंभ के पंद्रह मिनट प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए हैं। खैर इनमें इंस्ट्रक्शंस बहुत वो आपके लिए मायने नहीं रखते हैं। बाकी बीस आपके ओ एम आर बेस्ड वाले जो क्वेश्चन होंगे, ठीक है, उनको ध्यान से देखिएगा। पहला प्रश्न आपका है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 1945 में, 1920 में, 1942 में या फिर 1947 में? तो सही जवाब आपका हो जाएगा 1945, ठीक है। 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी, ठीक। भारत में मताधिकार की आयु क्या है? तो मताधिकार आप जानते हैं, अगर आप 18 वर्ष के हैं तो वोट डाल सकते हैं। जैसे ही आप 18 वर्ष के होंगे तो आप वोट डाल सकते हैं, ठीक है। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसका कथन है? गोपाल कृष्ण गोखले, बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू या फिर महात्मा गांधी का? तो यहाँ पर आपका कथन है बाल गंगाधर तिलक का। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, बाल गंगाधर तिलक का नारा है, ठीक है। फिर देखिएगा, प्रथम विश्व युद्ध का प्रारंभ कब हुआ था? 1914, 39, 19 या फिर 42? तो इसका जो सही जवाब है वो आपका हो जाएगा 1914। 1914 में प्रथम विश्व युद्ध का प्रारंभ हुआ था, ठीक है, 1914 में। फिर देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो वाशिंगटन, जिनेवा, न्यूयॉर्क, ऑस्ट्रिया। कहाँ पर है संयुक्त राष्ट्र संघ का संघ? तो ये आपका हो जाएगा न्यूयॉर्क। जो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय है वो न्यूयॉर्क में है, ठीक है। फाइव का सा सही हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो ये सभी जानते हैं, महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया था, ठीक है। फिर छोटे छोटे प्रश्न हैं, इनको भी हम लोग कर लेते हैं। जैसे कि दो अक्टूबर को जन्म लेने वाले किन्हीं दो प्रसिद्ध भारतीयों के नाम। तो एक तो महात्मा गांधी हैं, आप जानते हैं महात्मा गांधी हैं, और दूसरे कौन हैं?
लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री और महात्मा गांधी, ये दो व्यक्ति जो 2 अक्टूबर को जन्म लिए थे, 2 अक्टूबर को इनका क्या मनाया जाता है? जयंती। फ्रांस की क्रांति से संबंधित दो दार्शनिकों के नाम लिखना है आपको। थोड़ा सा शोर अगर होगा तो उसके लिए क्षमा चाहेंगे, थोड़ा सा बाहर हैं। तो फ्रांस की क्रांति से संबंधित किन्हीं दो दार्शनिकों के नाम लिखना है। तो फ्रांस की क्रांति के संबंधित दो दार्शनिक आपके मॉन्टेस्क्यू और वाल्टेयर हो जाएंगे, ठीक है। एक तो मॉन्टेस्क्यू हो जाएगा और दूसरा वाल्टेयर हो जाएगा, ठीक। संघीय शासन व्यवस्था की दो प्रमुख विशेषताएं आपको बतानी है, यही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। इस बार अति लघु उत्तरीय नहीं है, यानी आपके केवल एमसीक्यू बीस होंगे, फिर लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे, ठीक है। तो संघीय शासन व्यवस्था की दो प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? नंबर एक तो शक्तियों का बंटवारा और शक्तिशाली न्यायपालिका। संघीय शासन में एक तो शक्तियों का बंटवारा हो गया और संघीय न्यायपालिका हो गई, ठीक है, व्यवस्था हो गई, ठीक है। लघुत्तरीय आप कर लीजिएगा, लघुत्तरीय मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेने वाले तीन नेताओं के नाम आपको लिखना है, ठीक। और फिर प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की असफलता के लिए उत्तरदायी कोई तीन कारण लिखने हैं और सांप्रदायिकता दूर करने के लिए किन्हीं तीन उपायों का वर्णन करना है। महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए तीन आंदोलनों के नाम, तो खेड़ा सत्याग्रह और वो नील वाला ना आपका चंपारण सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन, ये सब आंदोलन आप लिख देंगे। भारतीय लोकतंत्र के समक्ष कौन-कौन सी प्रमुख चुनौतियां हैं, ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएंगे। भारत में किस तरह की जातिगत असमानताएं आज भी व्याप्त हैं? देखिए 2022 में जितने भी आए हैं इनको आप मत छोड़िएगा, ये सारे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। पैटर्न चेंज हुआ है लेकिन ये प्रश्न नहीं चेंज हुए हैं, केवल पेपर का पैटर्न यानी 20 क्वेश्चन ओएमआर पर होंगे और 50 नंबर का आपको लिखने को आएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी और इसके उद्देश्य क्या थे? राष्ट्रवाद से क्या तात्पर्य है? यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय होने के कौन-कौन सी परिस्थितियां सहायक हैं, ठीक है। ये मानचित्र संबंधित प्रश्न हम एक मैराथन क्लास में अलग करवा देंगे। अब चलते हैं खंड खा। जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? सिंपल से हैं, वो आप जानते हैं, ठीक है, तो ये कर लेंगे। बाकी हम इनको एक सेपरेट वीडियो अलग से देंगे। कर्तन दहन कृषि, झूम कृषि निम्नलिखित में से किस राज्य में पाई जाती है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, मिजोरम। तो कर्तन दहन जो है वो आपकी मिजोरम में पाई जाती है, काटना और जलाना, कर्तन और दहन, ठीक है। झूम कृषि मिजोरम में होती है, ठीक, झूम कृषि मिजोरम में। निम्नलिखित में से कौन सा एक संभावी संसाधन है? कोयला, पेट्रोलियम, पवन ऊर्जा, बॉक्साइट। जो संभावी संसाधन है उसको बताना है। तो ये पवन ऊर्जा जो है वो संभावी संसाधन के रूप में हो सकता है। मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? मुंबई हाई प्रसिद्ध है किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये पेट्रोलियम के लिए मुंबई हाई प्रसिद्ध है।
निम्नलिखित में से कौन सी फसल मोटे अनाज के अंतर्गत सम्मिलित की जाती है? चना, मूंगफली, ज्वार, मूंग। तो जो मोटे अनाज के अंतर्गत सम्मिलित की जाती है, देखिए हमारा क्रैश कोर्स तैयार है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है हिंदी का, वो आप पचहत्तर डेज़ वाला पूरा कर लीजिए। नहीं पता है, अगर नहीं मिल पा रहा तो अबाउट सेक्शन में हमारा मोबाइल नंबर है, उसी पे व्हाट्सएप कीजिएगा, फ़ोन नहीं करना है आपको। तो निम्नलिखित में से कौन सी फसल मोटे अनाज के अंतर्गत सम्मिलित की जाती है? चना, मूंगफली, ज्वार या फिर मूंग। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ज्वार। ज्वार जो है मोटे अनाज के अंतर्गत है। सामान्यतः किसी देश का विकास निम्नलिखित में से किस आधार पर निर्धारित किया जा सकता है? तो ये प्रति व्यक्ति आय के आधार पर ही आपका जो नहीं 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 देखिए किसी देश का विकास की बात की जा रही है तो यहाँ पर देखिए प्रति व्यक्ति आय, औसत साक्षरता दर, लोगों की स्वास्थ्य स्थिति, उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी जो है वो सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या 20 है, निम्नलिखित में से किस आधार पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र विभाजित किए जाते हैं? रोजगार की शर्तें, आर्थिक गतिविधि के स्वभाव, उद्यमों के स्वामित्व या उद्यमों के नियोजित श्रमिकों की संख्या के आधार पर किया जाता है। यहाँ पर सही जवाब आपका हो जाएगा उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र विभाजित किए जाते हैं। जैसे कि आप जैसे सरकार का उपक्रम है तो सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत आ गया, निजी और किसी का अपना व्यक्तिगत उद्यम है तो वो निजी क्षेत्र के अंतर्गत। फिर अतिलघुत्तरीय प्रश्न है, पुनः चक्रीय प्राकृतिक, ये भी ऑब्जेक्टिव बन जाएंगे। पुनः चक्रीय प्राकृतिक संसाधन किन्हें कहते हैं? दो ही, कोई दो उदाहरण लिखिए। तो पृथ्वी पर कुछ ऐसे संसाधन पाए जाते हैं जिनका बार बार प्रयोग किया जाता है, जल एवं लौह संसाधन इसके उदाहरण है। जैसे अर्थ अर्थव्यवस्था के संगठित क्षेत्र में रोजगार की दो विशेषताएं बताइए। ठीक है, तो न्यूनतम मजदूरी की गारंटी और ग्रेच्युटी भुगतान अधिनियम की शर्तों का प्रभावी क्रियान्वयन। या अल्प रोजगार किसे कहते हैं, ये अगला प्रश्न है। तो अल्प रोजगार किसी क्षेत्र में आवश्यकता से अधिक लोगों का नियोजन होना अल्प बेरोजगारी कहलाता है। ठीक है, फिर लघुत्तरीय आपके बन जाएंगे कि हमें खनिजों के संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, गेहूं की खेती के लिए अनुकूल भौगोलिक दशाएं बताइए, अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्रक से आप क्या समझते हैं, राष्ट्रीय आय तथा प्रति व्यक्ति आय में अंतर स्पष्ट कीजिए, देशों की स्थिति की तुलना के लिए इनमें कौन सी विधि बेहतर है। दीर्घ उत्तरीय में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मिट्टी के प्रकार, ये क्वेश्चन बार बार आता रहता है। तो मिट्टी के जो प्रकार हैं उन पर निबंध लिखना है। भूक्षरण से आप क्या समझते हैं, इसे रोकने के चार उपाय बताइए। वैश्वीकरण बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उपभोक्ता आंदोलन के कारण बताइए। बाकी मानचित्र वाले कार्य जो हैं हम आपको अलग से कराएंगे, कृष्णा नदी, ये क्योंकि ये एक ही क्लास में हम ये सब कंप्लीट करा देंगे। तो आपका ये आपका जो पेपर हुआ है वो कौन सा हुआ है, सेट वन 2022 में हुआ पेपर है, 825 बी एक्स, ठीक है।
बी वाई अगला पेपर हमारा होगा। तो आप जो है टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर हम भेजते रहेंगे और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, model paper dot info पर जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको सामाजिक विज्ञान के नोट्स भी मिल जाएंगे और आपको सामाजिक विज्ञान के तथा अन्य विषयों के तमाम model papers model paper dot info पर उपलब्ध हैं। सामाजिक विज्ञान का सॉल्यूशन चाहिए तो Gyansindhu classes dot com पर मिल जाएगा। कोई क्वेश्चन आपके मन में है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं बहुत पसंद आया होगा। ऐसे हम छोटे-छोटे प्रश्न कराएंगे ताकि आपके एमसीक्यू जो हैं क्लियर होते चले जाएं, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।